Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs का टॉपिक budget 2019 से रिलेटेड current affairs के क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम से बजट से रिलेटेड दो से तीन क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछे जाने हैं। इसके अलावा दोस्तों, मैं आपको बजट से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बार बार रिपीट होते हैं, यानी जो स्टैटिक Gk क्वेश्चन होते हैं बजट से रिलेटेड, देखिए ऑनलाइनर क्वेश्चन, ये भी मैं आपको सारे बताऊंगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछे जाते हैं, तो आपको बजट से रिलेटेड फैक्ट भी, मतलब कॉन्सेप्ट भी इसमें पूरा क्लियर हो जाएगा। और साथ ही साथ जो लेटेस्ट अभी बजट पेश हुआ है अभी कल, तो उससे रिलेटेड भी आपको सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं, तो आप इसलिए इस वीडियो में आखिरी तक बने रहें, ठीक है। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, मेहनत लगती बनाने में, साथ ही इस वीडियो को शेयर कर दें, चैनल को Subscribe नहीं किया Subscribe कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें, ठीक है दोस्तों। चलिए तो फिर ध्यान से देखिएगा, लास्ट तक बने रहें। चलिए, पहला क्वेश्चन है हमारा, budget 2019 में भाषण में गायों की सुरक्षा को लेकर किस आयोग की स्थापना की घोषणा की गई है? तो इसका आंसर आपको पता है तो आप लगा भी सकते हैं साथ में। तो इसका करेक्ट आंसर मैं बता देता हूँ, ऑप्शन बी राष्ट्रीय कामधेनु आयोग, ठीक है। देखिए दोस्तों, budget 2019 भाषण में कहा गया कि गायों की सुरक्षा को लेकर राष्ट्रीय कामधेनु आयोग बनाया जाएगा ताकि गाय की सुरक्षा की जा सके और नस्लों को सुधार किया जा सके, ठीक है। तो आप याद रखेंगे ये कि गायों की सुरक्षा को लेकर कौन से आयोग की स्थापना की घोषणा की गई, राष्ट्रीय कामधेनु आयोग, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, budget 2019 में रक्षा बजट की राशि कितनी रखी गई है? रक्षा बजट की राशि तो ये थी दोस्तों तीन, इस थी दोस्तों तीन, तीन लाख करोड़, ठीक है, ऑप्शन डी, ठीक है। देखिए दोस्तों, राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दे पर घोषणा किया है वित्त मंत्री पीयूष गोयल ने, कार्यकारी वित्त मंत्री हैं, इन्होंने रक्षा बजट पहली बार तीन लाख करोड़ रुपए हो गया है, ठीक है। और वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस के लिए डिफेंस बजट तीन लाख करोड़ रुपए होगा, ठीक है, तीन लाख करोड़ रुपए, ठीक है। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, budget 2019 में किस योजना के तहत दो हेक्टेयर तक की ज़मीन रखने वाले किसानों को प्रतिवर्ष छः हज़ार रुपये दिए जाने की घोषणा की गई है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना को आरंभ करने की घोषणा की गई है और योजना के तहत गरीब किसानों को दो हेक्टेयर तक की ज़मीन वालों को उनके अकाउंट में प्रतिवर्ष छः हज़ार रुपये दिए जाएंगे, ठीक है, सिक्स थाउजेंड, ठीक है, प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना, तो ये आप याद रखिएगा। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, budget 2019 के भाषण में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत कितनी राशि आवंटित करने की घोषणा की गई है? उन्नीस हज़ार करोड़ रुपए, ऑप्शन ए, ठीक है। देखिए दोस्तों, कार्यकारी वित्त मंत्री पीयूष गोयल द्वारा प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के लिए उन्नीस हज़ार करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे, ठीक है, जो पिछली बार पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए थे। आवश्यकता पड़ने पर यह राशि बढ़ाई भी जा सकती है, ठीक है। तो उन्नीस हज़ार करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे, ठीक है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत, आप याद रखेंगे। फिर हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, पीयूष गोयल द्वारा पेश किए गए अंतरिम बजट 2019 में विजन 2030 के अंतर्गत किस कितने आयामों की घोषणा की गई है?
की गई दोस्तों दस, ठीक है, ऑप्शन सी। आपको बता दें कि वित्त मंत्री द्वारा की गई विभिन्न घोषणाओं के बीच वित्त मंत्री द्वारा पेश किए गए विजन 2030 पर भी ध्यान दिया जाना। और इसमें विजन 2030 यानी 2030 इंडिया के तहत वित्त मंत्री ने 10 बिंदुओं के तहत विकास कार्यों और जनहित में उठाए जाने वाले कदमों को चिन्हित किया है, ठीक है। कितने विजन? टेन, ठीक है। केंद्रीय वित्त मंत्री पीयूष गोयल ने बजट 2019 में इनकम टैक्स छूट की सीमा ढाई लाख से बढ़ाकर कितने लाख रुपए कर दिया है? तो इम्पोर्टेंट है पाँच लाख रुपए, ठीक है, पाँच लाख। देखिए दोस्तों, केंद्रीय वित्त मंत्री, कार्यकारी जो वित्त मंत्री हैं पीयूष गोयल ने budget 2019 में इनकम टैक्स की छूट ढाई लाख से बढ़ाकर पाँच लाख रुपए कर दी है, ठीक है। इसका मतलब यह है दोस्तों कि अगर आपकी टैक्सेबल इनकम पाँच लाख रुपए तो अगले वित्त वर्ष से उसे कोई टैक्स नहीं देना होगा, पहले ढाई लाख रुपए थी, ठीक है, तो पाँच लाख रुपए तक का भी ये छूट मिल गई है। budget 2019 में घर किराए से आय पर टीडीएस की सीमा को 1.8 लाख रुपए से बढ़ाकर कितने लाख रुपए किया गया है? तो ये किया गया है दोस्तों 2.4 लाख रुपए, ठीक है। देखिए दोस्तों, इसमें budget 2019 में घर किराए से आय पर टीडीएस की सीमा को 1.8 से बढ़ाकर कितना कर दिया गया? 2.4 लाख, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। वित्त मंत्री पीयूष गोयल द्वारा पेश अंतरिम बजट 2019-20 की अहम घोषणाओं में से एक पीएम किसान योजना है, जिसके तहत सीमांत किसानों को कितने हजार रुपए प्रतिवर्ष की सहायता राशि दी जाएगी? तो ये दी जाएगी दोस्तों छः हज़ार रुपये, ठीक है, ऑप्शन डी, ठीक है, छः हज़ार रुपये। पीएम किसान योजना जिसके तहत सीमांत किसानों को छः हज़ार रुपये प्रतिवर्ष की सहायता राशि दी जाएगी। budget 2019 में राष्ट्रीय गोकुल मिशन के लिए आवंटन को बढ़ाकर कितने करोड़ रुपए कर दिया गया है? 750 करोड़, ठीक है, ऑप्शन सी, ठीक है। देखिए दोस्तों, budget 2019 में राष्ट्रीय गोकुल मिशन के लिए आवंटन को बढ़ाकर 750 करोड़ रुपए कर दिया गया है और गायों के उत्पादन और उत्पादकता को बढ़ाने हेतु राष्ट्रीय कामधेनु आयोग के गठन की घोषणा की गई है, ठीक है, राष्ट्रीय कामधेनु आयोग के गठन की। और राष्ट्रीय गोकुल मिशन के लिए आवंटन को कितने, आवंटन राशि कितना बढ़ा दिया गया है? 750 करोड़ रुपए। वित्त मंत्री पीयूष गोयल द्वारा पेश अंतरिम बजट 2019-20 में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के लिए कितने हजार करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं? उन्नीस हजार करोड़ रुपए, ठीक है। अब देख लेते हैं दोस्तों बजट से रिलेटेड कुछ स्टैटिक Gk जो बार बार पूछे गए एग्जाम में, तो इसको आप बहुत ध्यान से देखिएगा। देखिए, आधुनिक भारत में बजट की परंपरा की शुरुआत करने का श्रेय किसे जाता है? जेम्स विल्सन को, ठीक है। आधुनिक भारत में बजट की परंपरा शुरुआत करने का श्रेय किसे जाता है? जेम्स विल्सन को। 1921 में किस समिति की रिपोर्ट के आधार पर सामान्य बजट से railway बजट को अलग कर दिया गया? अकवर्थ समिति, ठीक है, अकवर्थ समिति।
अविभाजित भारत का पहला बजट 1946 में किसने प्रस्तुत किया था? आर के षणमुखम शेट्टी, ठीक है। तो आप याद रखिएगा, अविभाजित भारत का पहला बजट 1946 में किसने प्रस्तुत किया? आर के षणमुखम शेट्टी। स्वतंत्र भारत का पहला बजट कब प्रस्तुत किया गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है। स्वतंत्र भारत का पहला बजट कब प्रस्तुत किया गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन को आप जरूर रट लीजिएगा, बहुत पूछा जाता है ये। स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने प्रस्तुत किया था? तो आर के षणमुखम शेट्टी। स्वतंत्र भारत का पहला पूर्णकालिक बजट कब प्रस्तुत किया गया? 1948 1949 में, ठीक है। स्वतंत्र भारत का पहला पूर्णकालिक बजट उन्नीस सौ अड़तालीस उन्नीस सौ उनचास में। स्वतंत्र भारत का पहला पूर्णकालिक बजट किसने प्रस्तुत किया? मैंने आपको बता दिया, आर के शेट्टी। नेक्स्ट है, भारतीय गणराज्य का पहला पूर्णकालिक बजट किसने का प्रस्तुत किया गया था? तो ये किया गया था उन्नीस सौ पचास इक्यावन में। किस अगला क्वेश्चन है, देश में किन प्रधानमंत्रियों को स्वयं बजट प्रस्तुत करने का श्रेय हासिल है? तो ये है जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी, ठीक है। ठीक है, तो देश के किन प्रधानमंत्रियों को स्वयं बजट प्रस्तुत करने का श्रेय हासिल है? जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी को। देश में शून्य आधारित बजट प्रस्तुत करने की परंपरा किसने डाली? राजीव गांधी, ठीक है। शून्य आधारित बजट प्रस्तुत करने की परंपरा राजीव गांधी। देश में आज तक वित्त मंत्रालय का कार्यभार संभालने वाली एकमात्र महिला कौन रही? इंदिरा गांधी, ठीक है। देश में आज तक वित्त मंत्रालय का कार्यभार संभालने वाली एकमात्र महिला कौन रही? इंदिरा गांधी। ब्रिटिश पूर्व भारत में किस शासक ने घाटे के बजट को अपनाया? मोहम्मद बिन तुगलक ने। कार्य या परिणाम या लक्ष्यों की प्राप्ति के आधार पर सृजित बजट क्या कहलाता है? निष्पादन बजट, ठीक है। कार्य या परिणाम या लक्ष्यों की प्राप्ति के आधार पर सृजित बजट क्या कहलाता है? निष्पादन बजट। पूंजीगत प्राप्तियों एवं पूंजीगत भुगतानों को किस बजट में सम्मिलित किया जाता है? पूंजी बजट में। किस बजट के अंतर्गत किसी भी विभाग अथवा संगठन द्वारा प्रस्तावित व्यय की प्रत्येक मद को बिल्कुल नई मद मान लिया जाता है? शून्य आधारित बजट, ठीक है। किस किस बजट के अंतर्गत किसी भी विभाग या संगठन द्वारा प्रस्तावित व्यय की प्रत्येक मद को बिल्कुल नई मद मान लिया जाता है? शून्य आधारित बजट। बजट का वह रूप क्या कहलाता है जिसमें बजट को लिंग विशेष के आधार पर तैयार किया जाता है या बजट में लिंग विशेष के लिए अलग से बजटीय प्रावधान किया जाता है? जेंडर बजट, ठीक है, जेंडर बजट। जिस कर की अदायगी उसी व्यक्ति द्वारा की जाती है जिस पर वह कानून वह जिस पर वह कानूनी रूप से लगाया जाता है उसे क्या कहते हैं? प्रत्यक्ष कर, ठीक है, डायरेक्ट टैक्स।
ठीक है, तो ये थे बजट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट लेटेस्ट current affairs, साथ में उससे स्टेटिक Gk। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया, आपके एग्जाम में हेल्पफुल होगा। तो प्लीज़ वीडियो लाइक करें, शेयर करें और वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ठीक है। और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस करें दोस्तों। तो इसको आप पूरा रट लीजिए कि क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का, तो वहाँ पे आपको इसका मैं पीडीएफ फाइल सेंड कर दूंगा, ठीक है दोस्तों। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। इसके अलावा दोस्तों यदि आपने आज की current affairs वीडियो नहीं देखी है, ठीक है, आज की current affairs वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो ज़रूर देख लें, हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहती है, ठीक है। चलिए तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ। स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।